आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ आलू और बैंगन की kalonji की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इसे आप आलू और बैंगन का भरवा सब्जी भी बोल सकते हैं। हेलो दोस्तों, मैं हूँ विजय और मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। ये सब्जी खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं इस सब्जी को हमें किस तरह से बनाना है और इसके लिए हमें किन चीज़ों की आवश्यकता होगी। आलू और बैंगन की kalonji बनाने के लिए सबसे पहले मसाला तैयार कर लेंगे। मसाला बनाने के लिए मैंने यहाँ पे पैन को गर्म होने के लिए रख दिया है। अब उसमें ये दो चम्मच धनिया ऐड करेंगे, एक चम्मच जीरा ऐड करेंगे, डेढ़ चम्मच मैंने यहाँ पे सौंफ लिया है और आधा चम्मच मेथी लिया है। और इन सभी को स्लो गैस पे रोस्ट कर लेना है। जब तक कि मसालों में से अच्छी सी खुशबू नहीं आने लगे तब तक इनको रोस्ट कर लेना है। यहाँ पे ये हमारे मसाले जो हैं वो लगभग भुन गए हैं। तो अब इसमें ये आधा चम्मच सरसों ऐड कर देंगे और वन फोर चम्मच इसमें अजवाइन ऐड कर देंगे और इनको भी हल्का सा भून लेना है इन मसालों के साथ। सरसों से भी चटकने की आवाज़ आने लगी है। ये हमारा मसाला जो है वो भुन गया है, मेथी का कलर भी बिल्कुल चेंज हो गया है। बस अब गैस को ऑफ कर देंगे और इसको ठंडा करके हमें ग्राइंड कर लेना है। उसके पहले इसको प्लेट में निकाल लेंगे। और अभी इसको ठंडा मसाले को मैंने यहाँ पे इस तरह से ग्राइंड कर लिया है। चलिए फिर नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं। आलू और बैंगन का ये kalonji बनाने के लिए मैंने यहाँ पे छः बैंगन लिए हैं और उसी तरह से यहाँ पे ये छः आलू ले लिए हैं। आपको जिस भी क्वांटिटी में बनाना है उतना ले लीजिए। सबसे पहले बैंगन को अच्छे से धो के और इसके डंडी को मैंने इस तरह से छोटा कर लिया है। हमें डंडी को कट करके निकालना नहीं है, सिर्फ इसको मैंने यहाँ पे छोटा कर लिया है और ये साथ में जुड़ा रहने देंगे। और अब इसमें कट लगा लेंगे इस तरह से। इस तरह से कट लगा के चार कट लगाना है इसमें और अंदर तक इसमें देख लेंगे कीड़े वगैरह तो नहीं है। इसी तरह से सारे बैंगन को कट करके तैयार कर लेना है। जैसा भरवा बैंगन बनाते हैं उसी तरह से इसको कट कर लेना है। चार स्लिट लगाना है इसमें और नीचे से जुड़ा रहने देना है इस तरह से। इस तरह से आपको पता भी चल जाएगा, अगर कीड़े वगैरह होंगे तो अच्छे से दिख जाते हैं। सारे बैंगनों को इसी तरह से तैयार कर लेना है। अब चलिए देख लेते हैं आलूओं को किस तरह से कट करना है। आलू को पहले ऊपर से इस तरह से कट करके और इसमें इस तरह से होल बना लेना है। नीचे से छेद नहीं करना है, नीचे से जुड़ा रहना चाहिए और इस तरह से इसको होल बना लेंगे। मैं आपको दूसरा करके दिखा रही हूँ। इस तरह से ऊपर का थोड़ा सा पोर्शन कट कर लेंगे और किसी चम्मच से ऐसे बीच में से, चम्मच या चाकू जो भी आपको कंफर्टेबल लगे उसे इस तरह से बीच का पोर्शन निकाल लेंगे। इस तरह से हल्का सा होल इसमें कर लेना है। सारे आलूओं को इसी तरह से कट करके तैयार कर लेंगे। ऊपर से थोड़ा सा टिप कट कर लिया और इस तरह से। और ये जो इसमें से हम मैं आलू निकाल रही हूँ उसको भी मैं फेंक नहीं रही हूँ, अलग से प्लेट में इकट्ठा कर रही हूँ। उसको भी हम लास्ट में मसालों के साथ ऐड कर देंगे। इस तरह से इसमें होल कर लेना है जिससे हम मसालों को अच्छे से इसमें स्टफ कर सके।
सारे आलूओं को इसी तरह से करके तैयार कर लेंगे। यहाँ पे हमारे सारे आलू बैंगन जो है वो कट होके रेडी हो गए हैं। अब मसाला बना लेते हैं। मसाला बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक बोल ले लिया है और इसमें ये जो हमने ग्राइंड करके मसाला रखा था वो ऐड कर देंगे। और अब इसमें ये आधा चम्मच लाल मिर्च ऐड कर देंगे, आधा चम्मच अमचूर पाउडर ऐड करेंगे, वन फोर चम्मच हल्दी ऐड करेंगे और एक बड़ा चम्मच लहसुन और हरी मिर्च को मैंने कूट लिया है वो ऐड करेंगे। लहसुन इसमें भरपूर मात्रा में आप डालिए, तभी ये kalunji जो है बहुत ही अच्छी लगती है। और अभी इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर देंगे। जितना आलू और बैंगन है उस हिसाब से नमक यहाँ पे ऐड कर देना है। और अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। यहाँ पे मसाले को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसको मैंने टेस्ट किया है, हल्की सी खटास जो है वो कम है, तो इसमें आधा चम्मच अमचूर पाउडर और ऐड कर रही हूँ और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और मसाला जो है वो हल्का सा सूखा है तो इसमें एक चम्मच पानी ऐड कर देंगे और मसाला को हल्का सा गीला कर लेंगे। मसाले का जो टेक्सचर रहना चाहिए वो इस तरह से हल्का सा गीला रहना चाहिए। अगर ज़्यादा सूखा रहेगा तो मसाला जो है वो आलू और बैंगन में से बाहर निकल जाएगा। तो इस तरह से हल्का गीला रहने से वो अंदर अच्छे से चिपक जाएगा। और अब इस स्टफिंग को आलू और बैंगन के अंदर स्टफ कर लेंगे। सबसे पहले आलू में इस मसाला को स्टफ कर लेंगे। ये देखिए जो हमने होल बनाया था उसमें इस मसाले को भर देंगे अच्छे से अंदर तक। और उसके बाद जो हमने ढक्कन काट के इसका अलग से रखा था उसको अच्छे से इसमें टूथपिक लगा के और इसको पैक कर देना है। इस तरह से हमारे आलू जो हैं वो खुलेंगे नहीं और मसाला उनके अंदर अच्छे से स्टफ रहेगा। ये देखिए इस तरह से मैं एक दूसरा भी आपको करके दिखा रही हूँ। ये देखिए पहले इस तरह से मसाले को अच्छे से आलू के अंदर तक स्टफ कर देंगे और उसके बाद जो हमने इसका ऊपर का पोर्शन काट के रखा है उसको अच्छे से सेट करने के बाद टूथपिक को मैं आधा आधा कर दे रही हूँ, बड़ा टूथपिक लगाने की ज़रूरत नहीं है। इस तरह से दोनों साइड से उसको सील कर देना है। इसी तरह से सारे आलूओं को तैयार कर लेंगे। आलूओं को इस तरह से मैंने तैयार कर लिया है और अब इसी तरह से बैंगन को भी स्टफ कर लेंगे। बैंगन को मैंने यहाँ पे पानी में से निकाल लिया है और अब इसके अंदर भी मसाला उसी तरह से भर के और इनको भी तैयार कर लेंगे। आपको थोड़े छोटे ही बैंगन मिले तो लीजिए, छोटे बैंगन जो है वो जल्दी कुक हो जाते हैं, या पतले वाले लंबे छोटे बैंगन मिलते हैं वो भी बहुत अच्छा लगता है, उनकी भी kalunji जो है वो बहुत ही अच्छी लगती है। इस तरह से हमारा एक बैंगन जो है वो तैयार हो गया। मैं दूसरा भी आपको भर के दिखा रही हूँ।
बैंगन में मसाला जो है वो अच्छे से भर के तैयार कर लेना है। इसी तरह से सारे बैंगन को भर के और तैयार कर लेंगे। यहाँ पे मैंने सारे आलू और बैंगन को स्टफ करके और रख लिया है। अब नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ चलते हैं। उसके पहले मैं आपको बता दूं कि इसके अलावा हमें और क्या चीज़ें लगने वाली हैं। चार हरी मिर्चों को मैंने इस तरह से स्लिट करके लिया है। एक टमाटर है, उसको इस तरह से मैंने मोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। और ये स्टफिंग का जो मसाला है वो बच गया है, वो मैंने रखा है साइड में। और आलू के अंदर से जो आलू निकला है वो यहाँ पे, इसको भी हमें kalunji में ही ऐड करना है। मैं बताऊंगी कहाँ पे आपको ऐड करना है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए। चलिए फिर kalunji को कुक कर लेते हैं। kalunji को कुक करने के लिए मैंने यहाँ पे पैन को गर्म होने के लिए रख दिया था और अब इसमें दो से तीन चम्मच तेल ऐड कर देंगे। यहाँ पे मैं सरसों का तेल ले रही हूँ। यहाँ पे तेल हमारा गर्म हो गया है और अब इसमें ऐड कर देंगे राई, जीरा, सौंफ और मेथी। सबका मैंने एक एक पिंच लिया है। और जैसे ही राई क्रैकल होने लगेगी इसमें हम ये स्टफ आलू और बैंगन को ऐड कर देंगे। और अभी इन्हें छेड़ना नहीं है, इसको ढक देंगे और इस इनको ढक देंगे। और एक साइड से पाँच मिनट कुक होने के बाद इनका साइड जो है वो चेंज करना है। आप ऐसे बीच में चेक कर सकते हैं, अगर वो जल्दी गोल्डन हो रहे हैं तो आप उनका साइड जो है वो चेंज कर सकते हैं। पाँच मिनट हो गए हैं, अब चेक कर लेते हैं। ये देखिए आलू हमारे एक साइड से बिल्कुल अच्छे से गोल्डन हो गया है। और अभी सभी आलूओं का इसी तरह से साइड चेंज कर देंगे, साथ में बैंगन का भी चेंज कर देंगे और इसी तरह से इनको स्लो गैस पे कुक होने देंगे। ये बैंगन और आलू की kalunji जो है वो बहुत ही शानदार लगती है, आप एक बार ज़रूर बना के ट्राई करिएगा। और अभी इनका साइड चेंज करने के बाद जो ये हमने रखा था मिर्च, टोमेटो, वो भी साइड साइड में ऐड कर देंगे। और ये जो आलू और मसाला बचा था उसको भी साथ में ऐड कर देंगे। और उसके ऊपर ये कश्मीरी लाल मिर्च स्प्रिंकल कर देंगे और इनको फिर से वापस इसी तरह से कवर करके और पाँच मिनट के लिए कुक होने देना है। पाँच मिनट हो गए हैं और बैंगन को चेक कर लेते हैं। ये देखिए अब इनको फिर से वापस से पलट लेना है। अब जिस साइड से बैंगन और आलू कुक नहीं हुए उस साइड इनको इस तरह से टर्न कर लेना है और एक बार वापस इनको फिर से ढक देना है जब तक ये हमारे बैंगन और आलू अच्छे से कुक नहीं हो जाते। इनको फिर से वापस ढक देंगे और इनको इसी तरह से कुक होने देंगे। जैसे जैसे ये कुक होते जाते हैं आप देखेंगे सारे मसाले जो है वो आलू और बैंगन में अच्छे से लिपट जाते हैं और बहुत ही शानदार सब्जी जो है वो बन के तैयार होती है। और गैस को मैंने स्लो ही रखा है, बिल्कुल स्लो फ्लेम पे रखा है।
ये देखिए कितनी शानदार kalunji जो है वो बन के रेडी हुई है। और अब इसमें ढेर सारी धनिया की पत्ती ऐड कर देंगे और इस तरह से इनको फिर से पलट के अब दो मिनट के लिए खुला कुक कर लेना है, जिससे जो भी इसमें मॉइस्चर है वो निकल जाएगा। हमने जो टमाटर ऐड किया था उसकी वजह से जो इसमें मॉइस्चर आ गया है वो निकल जाएगा और बिल्कुल हमारी सब्जी जो है वो ड्राई हो जाएगी। और देखिए कितने शानदार आलू और बैंगन जो है वो तैयार हुए हैं। आपको इनको स्लो गैस पे ही कुक करना है, तभी इतनी अच्छी कोटिंग जो है वो आती है। ये देखिए बैंगन भी बहुत अच्छे से कुक हो गए हैं और आलू भी बहुत ही अच्छे से कुक हो गया है। तो मैं आपको चेक करके भी दिखा दे रही हूँ। ये देखिए आलू जो है वो बिल्कुल अच्छे से कुक हो गए हैं और आलू इतने अच्छे से कुक हुए हैं तो बैंगन का तो पूछना ही नहीं है, बैंगन भी अच्छे से कुक हो गए हैं। ये ऑलमोस्ट डन हो गए हैं। और ये देखिए जैसे ही आप गैस बंद करेंगे सब्जी जो है वो बिल्कुल ड्राई हो जाएगी। वो सिर्फ जो मॉइस्चर रहता है उसकी वजह से सब्जी आपको लिक्विड ही लगती है, लेकिन ये देखिए अभी सब्जी जो है वो बिल्कुल ड्राई हो गई और ये हमारा आलू और बैंगन का kalunji जो है वो बिल्कुल अब रेडी हो गया। मैं इसको सर्विंग प्लेट में निकाल ले रही हूँ। यहाँ पे हमारा ये आलू बैंगन का kalunji जो है वो सर्व करने के लिए रेडी है। आप इसको अपने मेन कोर्स के साथ, पूड़ी के साथ, पराठों के साथ, किसी के साथ भी एंजॉय कर सकते हैं। दाल चावल के साथ तो ये बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो आप भी एक बार इस रेसिपी को जरूर ट्राई करिए और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना बिल्कुल ना भूलिएगा। Thanks for watching.